अल्लाह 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 अल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम। इस पहली पॉडकास्ट में हम आपका खैर मकदम करते हैं। आज हम फ़लस्तीन के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में जो कुछ वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं उसके ताल्लुक से भी यहाँ पे गुफ्तगू होगी। फ़लस्तीन के बारे में हम जैसे जानते हैं कि सात अक्टूबर से जो मुसलसल वहाँ पे जंग चल रही है उसमें एक नया मोड़ आया जब वहाँ के हमास के कायद इस्माइल हनिया की शहादत हुई। तो इसके नतीजे में बहुत सारे लोगों के सवालात भी मौजूद हैं और बहुत सारे लोगों के दरमियान कुछ कन्फ्यूजन्स भी हैं। फिर ये कि जो फ़लस्तीन का मामला जो चल रहा है उसकी वजह से क्या क्या दुनिया में चेंजेस आए, क्या क्या चीज़ें नई नई तब्दीलियाँ आ रही हैं, उस ताल्लुक से हम आज इस पॉडकास्ट में डिस्कशन करेंगे। तो हमारे साथ मौजूद हैं ब्रदर माज़ अहमद जावेद। तो माज़ भाई अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
तो इस हम जो शुरुआत अपनी गुफ्तगू की करेंगे इससे कि जो सात अक्टूबर से जो भी मामलात हुए फ़लस्तीन में उसको इस तरीके से लिया गया जैसे कि सात अक्टूबर ही एक पहल थी, उससे पहले कुछ हो नहीं रहा था वहाँ पे, और हमास ने जो हमला किया बहुत बड़ा हमला था और उसने इसराइल की सॉवरेंटी को चैलेंज किया एक तरीके से। इस तरीके से उसको पेश किया जाता है और जो वहाँ पे जो कत्लो गारत हो रही है उसको जस्टिफाई भी उसी सात अक्टूबर के ही इर्द गिर्द किया जाता है। तो इस ताल्लुक से आप क्या कहेंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम उस अजीम मुजाहिद शहीद अक्सा उस मर्द मुजाहिद को खराज अकीदत पेश करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसको शहीद का मर्तबा अता फरमाए और उसकी शहादत को कबूल करे। अल्लाह ताला उनके तमाम घर वालों की, उनके बच्चों की और उनके पोतों की, तमाम अकरबा की और सारे फ़िलिस्तीन के शहीद जो लोग हुए हैं, आज भी हुए हैं और पहले भी होते रहे हैं, माजी में भी सत्तर साल से अस्सी साल से हम ये देख रहे हैं, अल्लाह ताला इन सबको कबूल करे। सबसे पहले तो हम ये दुआ करें। और ये बात समझने की है कि असलन ये जो शहादत है ये कोई गम और अफसोस का मुकाम नहीं, बल्कि ये खुशी का मुकाम। और ये चीज़ ऐसी है कि इस रास्ते में मंजिल को पाने के लिए शहादत तो उनके सामने एकदम एक अच्छी बेहतरीन ख्वाहिश थी जिसका वो दिल में रखते थे, आरज़ू रखते थे। और जैसे कि उनके बेटे ने भी इस्माइल हनिया की शहादत पे ये बात कही कि मेरे वालिद साहब तो रोज मौत को देखते। तो ये चीज सबसे पहले हमको सामने रखनी चाहिए कि दुश्मन अगर इसको अपनी कामयाबी समझ रहा है तो ये बात समझने की है कि कोई कामयाबी नहीं है, बल्कि इस चीज की तो वो लोग आरज़ू और तमन्ना करें और यही वजह है कि वहां पे लोग मुस्तकिल कुर्बानियां दे रहे हैं।
चाहते थे।
अब आते हैं आपके इस सवाल पे कि लोग जो है फिलिस्तीन के मसले को सिर्फ और सिर्फ सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस जो पिछले साल हमला हुआ, जहां से ये बात शुरू हुई, वहां से और उसके बाद से देखते हैं। जैसा कि हमको मालूम है कि जब वहां पे सात अक्टूबर का हमला हुआ था और खुद वेस्टर्न मीडिया ने और इसराइल की मीडिया ने जिस अंदाज से इसको पोर्ट्रे करना शुरू किया था, वो यही पोर्ट्रे करना शुरू किया था गोया कि अभी तक इसराइल और फिलिस्तीन का कोई मसला ही नहीं था, अचानक से सात अक्टूबर को एक नया मसला शुरू हो। तो ये बात समझने की है कि पहली बात तो सात अक्टूबर तो एक मरहला है इस मसले, ये मसला सत्तर साल अस्सी साल से चल रहा है। ये मर, ये मसला जो है अगर हम पूरे मतलब एकदम पीछे पस मंजर में जाएं तो ये मसला उन्नीस सौ बारह से और उन्नीस सौ सत्रह से बल्फोर डिक्लेरेशन के टाइम से चल रहा है। तो ये मसला तब से और उसके बाद से जिस तरह से वहां के इसराइल के फिलिस्तीन के हालात बदलते गए, जिस तरह से वहां पे यहूदी आबादकारियां होती गई और वो जो पूरी एक तारीख है, तो उस पूरे पस मंजर में इस मसले को देखना चाहिए, तभी हम उसकी सही इमेज को समझ। और इसमें एक बात अहम समझने की ये है कि इस्माइल हनिया रहमतुल्लाह अलैह की शहादत से पहले ऐसा लग रहा था कि कहीं जो है वो फिलिस्तीन की खबरें जो है वो दब जा रही, पस मंजर में चली जा रही थी और कुछ सरगर्मियां कम नजर आने लगी। हालांकि इसराइल की बर्बरियत जारी थी, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मुख्तलिफ अलग मसाइल में लोग घिर गए और सात महीना आठ महीना गुजरने के बाद ऐसा लग रहा था कि लोगों के जहन से, लोगों के दिमाग से जो ये एजेंडा है ये पीछे हट रहा था। लेकिन इसराइल ने ये इकदाम करके ये बता दिया, और उस मौके पर हम जानते हैं कि हमास के जो सरबराह थे, जो पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ थे, उनकी तरफ से ये पेश पेशकश की गई थी कि हम जो है सीज फायर चाहते हैं और हम हमारा हम जो है ये चाहते हैं कि प्रिजनर का एक्सचेंज हो और सीज फायर हो और उनकी जो फौजें जो है वापस जाएं और फिर हालात जो है बहाल।
और इस चीज पे ऐसा लग रहा था, खबरें जिस तरह से आ रही थी, ऐसा लग रहा था कि बस मतलब कंसेंसस बनने वाला है, दोनों पार्टीज जो है इसमें शरीक हो सकती हैं, लेकिन अचानक से ये खबर आती है और ये खबर आती है अचानक से और पूरा पूरा जो है वो मामला जो है बदल जाता है और एक नए अंदाज की बहस और डिस्कशन वहां पे चलने लगता है कि अब तो मतलब ऐसा लग ऐसा लग रहा है, अब जो हालात हैं उसमें ऐसा लग रहा है कि सीज फायर के चांसेस बिल्कुल नहीं है, बल्कि एक नई जंग के आगाज का मामला लग रहा है। ईरान जिस तरह से धमकियां दे रहा है और हिज़बुल्लाह ने जिस तरह से हमले अपने बढ़ा दिए, तो यहाँ पे ऐसा मामला लग रहा है कि अब ये नई जंग शुरू होने वाली। इसमें अहम बात समझने की ये है कि इसराइल इसराइल ने ये हमला करके ये बात साबित कर दी है कि असल जालिम वही, और हमास ने तो अपना मकसद पूरा कर लिया। हमास का मकसद यही था, हमास का बुनियादी मकसद क्या था जो इसमें अचीव, हमास लोगों को ये बताना चाह रहा था कि जालिम कौन है, पूरी दुनिया पहचान। सात अक्टूबर को जो किया हमास ने वो क्या था, वो लिमिटेड अटैक था, सेलेक्टेड टारगेट्स पे अटैक, मिलिट्री टारगेट्स पे अटैक, और सिविलियन जिनको यरगमाल भी बनाया तो उनके पीछे कुछ मकसद था, प्रिजनर एक्सचेंज का मकसद। लेकिन ये बात भी समझने की है कि उन प्रिजनर्स के साथ जिनको यरगमाल बना के लेके आए, उनको भी अच्छे अंदाज से, जो इस्लामी अखलाकियात है उसके अंदाज से रखा गया, यानी वो एक मकसद के तहत लाए गए। और जो भी खबरें आ रही थी कि बहुत जुल्म ज़्यादती की गई और बहुत से कत्लेआम कत्लेआम हुआ फिलिस्तीनी मुजाहिदीन की तरफ से, सब खबरें जो है बाद में गलत साबित हो गई।
जी।
पता चला कि इसराइल के लोगों ने, इसराइल की फौज ने खुद जो है वो लोगों को मारा ताकि उनको बदनाम किया जा सके। ये बात से सब खबरें जो है उभर के सामने आई और दुनिया के सामने ये बात वाज़ेह हो गई कि असल जालिम जो है वो इसराइल।
तो इसमें जैसे आपने बताया कि इसराइल ने या दुनिया ने इस तरीके से पोर्ट्रे किया कि सात अक्टूबर को कोई अनोखा हमला हुआ है और पीछे से कोई कड़ी नहीं जुड़ती है, तो इसमें मीडिया के रोल पे आप क्या तबसरा करना चाहेंगे? क्योंकि मीडिया, आप हम कहते हैं कि भाई मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो बायस्ड है, लेकिन उसके अलावा भी जैसे मेन स्ट्रीम मीडिया में भी कुछ इंडिपेंडेंट मीडिया चैनल्स हैं, हम देखते हैं कुछ विसल ब्लोअर्स भी मौजूद होते हैं जो कुछ वक्तन फ़वक्तन इन चीज़ों को एक्सपोज करते रहते हैं। लेकिन ऐसा क्यों हुआ कि पूरी दुनिया की अटेंशन सिर्फ सात अक्टूबर को ही घूमती रही और ना वो पहले के एक दिन पहले की बात याद कर रहे थे, ना उसके बाद जो इसराइल ने किया उसको याद कर रहे थे? क्या मतलब ऐसा रोल है यहाँ पे मीडिया का जो अजीब हमें नज़र आ रहा है, और क्या उस पर मतलब क्यों इतना प्रेशर है उस पर कि वो सात अक्टूबर को ही लेके?
देखिए, एक बात तो समझने की है कि ये जो पूरा मीडिया का डिपार्टमेंट है दुनिया भर में, हुकूमतें और दुनिया में जो लॉबीज होती हैं मुख्तलिफ अपने एजेंडे को, प्रोपेगेंडे को आगे बढ़ाने वाली, वो उसको इस्तेमाल करती है। ये एकदम वाज़ेह बात है, बल्कि इस पे तो मतलब डॉक्यूमेंटेड चीजें हैं सब। मास मीडिया किस तरह से माइंड कंट्रोल करता है, माइंड कंट्रोल के लिए इस्तेमाल होता है, ये सब डॉक्यूमेंटेड चीजें हैं, लोग स्कॉलर्स ने इस पे लिखा है। तो माजी में ये चीज होती रही कि मास मीडिया का इस्तेमाल करके न्यूज को ब्लैक आउट करना और जो न्यूज हमारे एजेंडे को सर्व कर रही है उस न्यूज को प्रमोट करना, ये चीज माजी में होती रही है। चुनांचा इसराइल के बारे में हमको मालूम है कि इसराइल जो भी जुल्म ज़्यादती करता रहा, वेस्टर्न मीडिया में उसको बिल्कुल नहीं दिखाया गया। वेस्टर्न मीडिया तो दूर की बात है, खुद इसराइल के अंदर लोगों को फिलिस्तीन के ऊपर, फिलिस्तीनियों के ऊपर जो जुल्म ज़्यादती हो रही है वो चीज नहीं पता रही। और फिलिस्तीनी फिलिस्तीनियों के ऊपर जुल्म ज़्यादती उनके पड़ोसी जो इसराइल में रहने वाले लोग हैं उनको भी नहीं पता रही। तो आप समझ सकते हैं कि मीडिया का कितना निगेटिव रोल। अब आज का दौर जो है ये सोशल मीडिया का दौर, जाहिर सी बात है सोशल मीडिया बहुत ज्यादा हम कह सकते हैं तो दस साल मैक्सिमम जो है दस साल में उसका एकदम बूस्ट हुआ है। तो सोशल मीडिया का दौर ऐसा है कि कोई भी क्लिप बना सकता है, कोई भी न्यूज डाल सकता है। तो काउंटर चेक करने के लिए हमारे पास बहुत ऑप्शंस, हालांकि इसमें भी मिस इन्फॉर्मेशन, बल्कि एक कह लीजिए डिस इन्फॉर्मेशन जो है जो प्रोपेगेंडे के तौर पर फैलाई जाती है, वो चीजें हैं यहाँ पे
सेंसरिंग भी बहुत होती रहती है।
हम्म सेंसरिंग भी होती रहती है। लेकिन ये बात समझने की है कि एक एक नॉर्मल आदमी के पास भी एक ऐसा टूल है कि वो अपने अपनी बात को लोगों तक पहुंचा सकता है। और खास तौर पर इसमें फिलिस्तीनियों का रोल बहुत बड़ा सामने आया। इस मामले में भी उन्होंने अपने जो मुजाहिदाना किरदार अदा किया, कितने जर्नलिस्ट लोगों ने शहादत पाई है, आप गौर करेंगे तो पता चलेगा। मेन स्ट्रीम जो मीडिया है, अल जजीरा के कितने जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने जिनको शहीद हुए हैं इसमें, और खुद फिलिस्तीन के लोकल जर्नलिस्ट बहुत से हैं जो इसमें शहीद हुए। जाहिर सी बात है उन मीडिया चैनल्स में काम करके या सोशल मीडिया में, YouTube में अपने कंटेंट डाल के उनको कोई कोई उनके पास कोई बड़ा अमाउंट नहीं आ जा रहा, पैसा कमाने के लिए काम नहीं कर रहा, बल्कि वो इसलिए कि हमारे ऊपर जो जुल्म ज्यादती हो रही है उसको हम लोगों के सामने बताएं, दिखाएं।
जी
और इसी का नतीजा हम देखते हैं कि दुनिया में आज जो इसराइल के खिलाफ और फिलिस्तीन के मुजाहिदीन के फेवर में जो माहौल बना हुआ है उसमें बहुत बड़ा रोल है मीडिया का कि, और लोगों ने मीडिया का अच्छा इस्तेमाल किया। मीडिया का ये अच्छा इस्तेमाल अगर हम करते हैं कि सही बात जो है अपनी, जो हमारी हकायक है हम उसको सामने रखेंगे, तो फिर ये देख हमको समझ में आता है कि कहीं ना कहीं लोगों के अंदर हक को पहचानना, हक की तरफ लपकना, इसकी चीज नजर आई।
अगर ऐसा नहीं होता तो आप देखिए यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स कितने बड़े बड़े प्रोटेस्ट हुए हैं वेस्ट में, यू के में, यू एस में और भी यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में।
जी
क्यों हुए? सिर्फ इस वजह से कि सोशल मीडिया के जरिए से और ये जो इंटरनेट के जरिए से हम क्विकली अपनी बात को आज यहाँ हो रही है और कल वहां पहुंचा सकते हैं। तो इस तरह से एक ये ये आज के हालात कहीं ना कहीं बदले हुए हैं। इसी वजह से जब लोगों को हक़ाइक़ पता चले तो लोग खड़े हुए, खुद इसराइल के अंदर लोग खड़े हुए। इसराइल के अंदर हमको मालूम है कि एक बड़ी लॉबी है ऐसी है जो इस ज़ुल्म ज़्यादती को पसंद नहीं करती।
जी जेविश वॉइस फॉर पीस नाम से भी एक तंजीम का नाम आता है, काफ़ी उसमें वोकल भी हैं यू एस में काफ़ी।
हाँ, वो यू एस में काफी एक्टिव है, जेविश फॉर पीस जो।
लेकिन आपको नहीं लगता जैसे सात अक्टूबर का वाक़या हुआ, उसके बाद फिर इसराइल ने अपनी बर्बरियत को उतर आया, तो कुछ टाइम तक लोगों ने पहले शुरू में आवाज़ उठाई, लेकिन फिर देखा कि एक स्टेगनेशन आ गया, कुछ आवाज़ नहीं उठाई जा रही थी। फिर कुछ एक अस्पताल पे जब हमला हुआ तब अचानक से फिर ज़्यादा आवाज़ उठने लगी, फिर स्टेगनेशन आ गया। फिर रफ़ा का मामला आया तो फिर आवाज़ ज़्यादा उठने लगी, फिर आवाज़ दब गई। अब उसके बाद इस्माइल हनिया की शहादत की बात आई है। तो ये बहुत ज़्यादा इसी सात आठ महीने में भी हमें उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं। तो हालांकि मीडिया का भी जैसे रोल हमने बताया कि उस पर भी लोग हसास हो रहे हैं, लेकिन ये कहिए ना कि एक कंटिन्यूस, जैसे वहाँ फ़लस्तीन के अंदर तो अपना स्ट्रगल चल ही रहा है, ऑन ग्राउंड जो बैटल चल रही है वो तो हो ही रही है, लेकिन जो आवाम के अंदर जो एक एक्टिवनेस आनी चाहिए उसको लेके कि इस चीज़ को कैसे रुकवाएं, कैसे ख़त्म करें इस जंग को, जो जुल्म हो रहा है उसको कैसे ख़त्म करें, ये पूरा एक प्रॉपर नहीं नज़र आती है। तो इसमें बड़ा कन्फ्यूज़न नज़र आता है कि
नहीं, इसमें तो पहली बात ये समझने की है कि देखिए पूरी इस पूरी फाइट में, पूरी जो जंग है इसमें अगर हम देखें तो मुख्तलिफ ममालिक की अवाम ने तो हक का, सच का और जो वाकई इंसानियत जिसका तकाजा करती थी उसके साथ खड़े हुए।
जी
बड़े बड़े प्रोटेस्ट ऐसे हुए हैं जिसको कभी लंदन ने नहीं देखा, ब्रिटेन ने कभी नहीं देखा ऐसे प्रोटेस्ट। वो प्रोटेस्ट हुए, क्यों हुए? क्योंकि इसका मतलब लोग खड़े हुए, पब्लिक खड़ी हुई है। लेकिन साथ ही साथ हमको ये भी समझना पड़ेगा कि गवर्नमेंट जो हैं वो बिल्कुल प्रो इसराइली लॉबी की, ख़ास तौर से जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं उनकी गवर्नमेंट।
जी।
हालांकि इस मामले में भी सात अक्टूबर के बाद के जो हालात हैं उससे पहले से मुख्तलिफ रहे हैं कि दुनिया की बड़ी बड़ी गवर्नमेंट्स भी इसमें मजबूर हुई हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने प्रो पैलेस्टाइन स्टैंड जो है लेना शुरू किया है और इसराइली एम्बेसडर्स को अपने यहाँ से निकाला है।
जी
कहीं ना कहीं सिफारती ताल्लुकात जो है वो कमजोर पड़े हैं इसराइल के दुनिया से। उसकी बड़ी वजह, उसका एक बड़ा आ, मतलब बिजनेस पार्टनर कह सकते हैं हम, जो तुर्की, वो एक बिजनेस पार्टनर था उसका और बहुत से मिलिट्री और इस तरह के पैक्ट्स थे उसके। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि तुर्की के जो स्टैंड है वो ये है कि तुर्की एक सख्त रोल, बिजनेस टर्म्स कुछ ना कुछ अभी भी चल रहे हैं, लेकिन एक सख्त रोल तुर्की अपना रहा है।
जी जी
कम से हाँ, अगर मान लीजिए कुछ लोग जबानी जमा खर्ची कहते हैं उसको, लेकिन बोलने की हद तक तो वो ये काम करता है। हालांकि अभी भी ऐसे बहुत से muslim ममालिक हैं जो इन हालात में भी बोल नहीं पा रहे हैं और आवाज नहीं उठा पा रहे हैं। उनका जमीर अभी भी उनको कचोके नहीं मार रहा है कि हम इस मामले में इन, इन, जब हालात यहां तक पहुंच गए तो हम आवाज उठाएं। तो देखिए, अवाम के हाथ में तो ज्यादा कुछ नहीं होता, अवाम के हाथ में होता है बहुत कुछ बात जगहों पे, लेकिन उन जगहों पे खासतौर से muslim ममालिक में जहां पे डिक्टेटरशिप है, जहां पे जो है उनको बोलने का मौका नहीं है, उनके खिलाफ पावर का जबरदस्त इस्तेमाल है, माजी में हम देख चुके हैं सब चीजें, तो वो तो अपने एहतजाज कर सकते हैं, आवाज उठा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उम्मत पे जिन जिस तरह के हुक्मरान मुसल्लत हैं, अल्लाह ताला उन लोगों को कुछ गैरत दे, उन लोगों को कुछ उनके ज़मीर कुछ जागे अगर, तो हो सकता है कि हालात तब्दील हो और हो सकता है कि ये जो कोशिश और जद्दोजहद है इसके नतीजे में हालात जो बदले।
जी। इसमें आ, muslim ममालिक का अगर हम देखें, अगर वेस्ट के कंपैरिजन में, तो वहाँ से रिस्पांस बहुत ही हल्का रहा है। जैसे क्योंकि फर्स्ट रिस्पोंडेंट तो हम ही हैं कि हमारी उम्मत का मसला है, ये हमारे भाई बहनों को वहाँ शहीद किया जा रहा है, लेकिन देखा जाता है कि बहुत ही कम रिएक्शन उसके मुकाबले में रहा है। जैसा वेस्ट में रहा कि जैसे यू के में प्रोटेस्ट हुई, अमेरिका में सिट इन प्रोटेस्ट हुई, टेंट कैंप्स लगा के उन्होंने प्रोटेस्ट वगैरह किया, ये सब muslim ममालिक में बहुत ही कम दिखाई दिया। बल्कि समझिए पाकिस्तान में कुछ प्रोटेस्ट चला था काफ़ी टाइम तक, लेकिन उस पर भी काफ़ी प्रेशर पड़ा रहा और वो ज़्यादा इतना उसको मीडिया हाईलाइट भी नहीं मिल पाया इतना। तो उसके अलावा बांग्लादेश में कुछ प्रोटेस्ट हुआ था। तो muslim ममालिक इसमें काफ़ी पीछे रहे हैं अब तक। तो हमारा मेरे ख्याल से ज़्यादा रोल इसमें होना चाहिए कि हमें और आगे बढ़ के इसमें करना चाहिए, लेकिन उसमें बहुत कमी नज़र आती है।
जी देखिए, जो बात मतलब फिलिस्तीन की पूरी तारीख को जब हम जायजा लेते हैं, खास तौर से ये जो फिलिस्तीन की जद्दोजहद की तारीख है, इसके ताल्लुक से माजी में muslim हुकूमतों ने एक किरदार अदा किया। हमको मालूम है कि जैसे ही जिस दिन इसराइल का ऐलान हुआ था उसके अगले दिन ही जो जो आसपास की अरब रियासतें उन्होंने हमला कर दिया था इसराइल पे।
जी
हालांकि उस हमले के नतीजे में हुआ ये कि इसराइल ने बढ़ के जो है ज्यादा एरिया पे कब्जा कर लिया। फिर नाइनटीन सिक्सटी सेवन जो अरब इसराइल वार हुई उसमें भी जो है वो जंग हुई, लेकिन फिर उसके बाद कुछ ऐसे हालात बने, कुछ मतलब मुसलमानों muslim क़यादतों ने कुछ कमजोरियां दिखाई, कुछ के अंदर निफाक नजर आया, जिसके नतीजे में आ, मुसलमानों को, muslim दुनिया को नुकसान उठाना पड़ा और इसराइल को जो है बढ़त मिल गई। अब ऐसे हालात बन गए, बल्कि जो तारीख, बल्कि जो मतलब इवेंट्स हमको पता चलते हैं, मतलब सबसे पहले तो हमको मालूम है कि इसराइल ने, मिस्र ने सबसे पहले पैक्ट किया इसराइल से, और अनवर सादात के टाइम में मिस्र और इजिप्ट में जो इसराइल और इजिप्ट में एक तरह से नॉर्मलाइजेशन हो गया।
जी जी
फिर धीरे धीरे करके भी और ममालिक हैं, जॉर्डन है, इसने जो है नॉर्मलाइजेशन किया। और अभी अब्राहम अकॉर्ड जो हुआ था, अब्राहम अकॉर्ड के बाद आ, उसमें जो एक बड़ी डील हुई, जिस अंदाज से लग रहा था कि सारा मिडिल ईस्ट जो है वो इसराइल से नॉर्मल ताल्लुकात बना ले, और बहुत से ममालिक ने नॉर्मल ताल्लुकात बना लिए।
हाँ
इसमें सऊदी अरब का नाम ओपन अंदाज से तो नहीं आता है, लेकिन सऊदी अरब का नाम इस अंदाज से जरूर आता है।
जी
सऊदी अरब के आ, मतलब एक तरह से आ, जिसे कह सकते हैं हम कि खुफिया ताल्लुकात उनके,
टोन में फ़र्क आया काफ़ी, बल्कि ये
टोन में तो टोन में फर्क आना एक अलग बात है, मतलब इंटेलिजेंस को लेके और टेक्नोलॉजी इन सब चीजों को लेके अंदर अंदर से ताल्लुकात है, लेकिन ऊपर से शो नहीं करना।
जी जी
बीच में एक खबर आई थी कि मतलब जो पैसेंजर पैसेंजर फ्लाइट्स हैं उसको अलाउ किया गया था सऊदी अरब के ऊपर से एयर स्पेस, हमने इससे पहले वो सब चीजें नहीं थी। चुनांचे ये समझने की बात है कि ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं muslim दुनिया ने पैलेस्टाइन कॉज को साइडलाइन करते हुए, ये जो भी दस साल के टर्न ऑफ इवेंट्स है उसके बता रहा हूं, दस भी नहीं आप सात आठ साल कह सकते हैं, उसमें ऐसा लगता है muslim दुनिया ने पैलेस्टाइन कॉज को साइडलाइन कर दिया था और कोई भी फिलिस्तीनियों के लिए, मतलब पैलेस्टाइन कॉज के बहुत से एंगल हैं। एक एंगल ये है कि फिलिस्तीनियों को उनकी जमीन से बेदखल किया गया, दूसरा एंगल ये है कि फिलिस्तीनियों के ऊपर जुल्म ज्यादती की जा रही, और तीसरा एंगल जो सबसे बड़ा सबसे हसास है वो ये कि मस्जिद अक्सा जो है वो कब्जा की जा चुकी है। इन तीनों एंगल से मुसलमानों ने ऐसा लग रहा था खुदा ना खास्ता कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज वाली सिचुएशन पे आ गया। लेकिन जिस तरह से सात अक्टूबर का पूरे मामलात हुए और सात अक्टूबर की पूरी प्लानिंग जिस अंदाज से हुई और जिस अंदाज से वो उसके बाद जो मुसल्ला तहरीकें हैं, जो जिहादी तहरीकें हैं, जिनका जो रोल रहा उसमें हमास का और आपके जो फिलिस्तीन इस्लामी जिहाद, इन सब तहरीकों का जो रोल रहा, जिस तरह से उन्होंने पूरी प्लानिंग की, पूरे अटैक्स किए और टारगेटेड अंदाज से, और जिस अंदाज से उन्होंने इसराइल को इसराइल को जिस अंदाज से उन्होंने एक्सपोज करा, और इसराइल को सिर्फ इस अंदाज से नहीं एक्सपोज किया कि वो जुल्म ज़्यादती करने वाला है, सिर्फ इस अंदाज से भी एक्सपोज किया कि तुम्हारी तुम कमजोर हो, तुम इस तरह की मजबूत ताकत नहीं हो कि तुम जो है वो दुनिया में किसी को भी हरा सकते।
जी जी
तो इसके नतीजे में यह हुआ है कि दुनिया की पूरी सूरत हाल बदली।
जी
दुनिया की पूरी सूरत हाल ऐसी हो गई है कि कल तक जो लोग पैलेस्टाइन कॉज की बात नहीं कर रहे थे, आज यू एस इलेक्शन में भी पैलेस्टाइन कॉज एक एजेंडा बना हुआ,
जी
और पैलेस्टाइन का इशू जो है एकदम मंजर आम पे आ गया है। दुनिया का हर खास और आम आदमी, आपको मालूम होगा कि हमारे बॉलीवुड के सेलिब्रिटी जिनको इन सब चीजों से कोई मतलब नहीं रहता था, वो लोग भी जो है वो पैलेस्टाइन कॉज के लिए बोल रहे हैं और स्टेटस लगा रहे हैं और हालात यहाँ तक।
जी जी।
ये किस चीज की बरकत? ये सिर्फ और सिर्फ आठ दस महीनों से जो जिहाद चल रहा है उसकी बरकत। अल्लाह ताला ने ये बात जो कही है कि जब तुम जिहाद करोगे, जब तुम कुर्बानी दोगे, जब तुम शहादतें पेश करोगे और सब्र करोगे, साबित कदम रहोगे, तो इन सब के बरक़ात हैं अल्लाह ताला नाजिल करे। तो ये उसी की बरक़ात है जो दुनिया का पूरा सिनेरियो बदला हुआ। दुनिया अगर ये समझ रही है कि बीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार लोग शहीद हो जाएंगे, ये मुसलमानों का नुकसान है, नुकसान नहीं है, ये मुसलमानों का फायदा है कि हमारे लोग अगर शहीद हो रहे हैं तो उसके नतीजे में पूरे पूरी दुनिया के अवाम, एक एक पूरा सिनेरियो बदल रहा है दुनिया।
अच्छा, लेकिन इसमें एक जो पर्सपेक्टिव दिया जाता है, पॉइंट ऑफ व्यू दिया जाता है कई मुसलमानों की तरफ से कि इतनी सारी जो शहादतें हुई हैं, वो कहते हैं कि इसका हमास का ही मतलब इसमें वो रोल एक तरीके से देना चाहते हैं। वो कहते हैं कि ना ही हमास हमला करता और ना ही इतनी सारी शहादतें होती। वो ये कहते हैं कि भाई आपके पास जब इतनी ताकत ही नहीं है तो आप इतना बड़ा पंगा क्यों ले रहे हैं, और इस तरीके की बातें कई जगहों से आ रही हैं। तो इसमें लगता मतलब हमास को ही एक तरीके से कटघरे में खड़ा कर दिया जाता है।
नहीं, ये तो खैर देखिए, ये कई चीजों की कमजोरी की अलामत। एक तो जो लोग दुनिया की सियासत नहीं समझते वो लोग भी इस तरह की बात करते हैं, और एक वो लोग जो अल्लाह ताला की ताकत पे यकीन नहीं रखते, अल्लाह ताला की बातों पे यकीन नहीं रखते, वो भी इस तरह की बातें करते हैं। देखिए, बात ये समझने की है कि फिलिस्तीन का मसला तो है मसला, जो लोग ये बात कह रहे हैं क्या वो फिलिस्तीन के मसले को मसला नहीं समझते? मसला समझते हैं।
सिंबॉलिक तौर पे ही सही, लेकिन हमको मालूम है कि मस्जिद अक्सा मस्जिद अक्सा की आज़ादी के लिए, फिलिस्तीन के के आज़ादी के लिए हर बार हज में जो है वो दुआ होती दुआ होती है, बस दुआ ही होती है, लेकिन होती है, यानी मसला समझा जाता है।
होती है। जी
अब ये बात समझने की है कि जो एक चीज जो मसला है, क्या मसला है, मैंने जो ये जिक्र किया था कि उन लोगों को उनकी जमीन से बेदखल किया गया, ये एक मसला है।
जी
और दूसरा मसला क्या है, उनके ऊपर जुल्म ज्यादती की जा रही। तीसरा मसला क्या है कि मुसलमानों का जो किबला अव्वल है, बैतुल मक़दस है, मस्जिद अक्सा है, वो जो है वो दुश्मन के कब्जे में है, वो गुलाम है, और वो वहां पे जो है यहूदियों की हुकूमत। तो ये तीन मसला है। इन तीनों मसले में Islam क्या कहता है, ये गौर करने की जरूरत है। इन तीनों मसले में Islam ये कहता है कि अगर तुम्हारी जमीन से तुम्हें बेदखल कर दिया जाए, तुम्हारी जायदाद तुमसे छीन ली जाए, तुम्हारे जान पर हमला किया जाए, तो तुम लड़ो, अपना दिफा करो और अपने आप को बचाओ। अगर तुम इस रास्ते में मारे गए तो तुम शहीद हो, और अगर तुम सामने वाले को मार दोगे तो उसकी उसका खून जो है रायगा जाएगा।
जी
Hadith है नहीं, हमको मालूम है। दूसरा मसला जो है, किसी के ऊपर जुल्म होता है तो अल्लाह ताला मजलूमीन के लिए खड़ा होने की बात Quran में कहता है। तीसरी बात यह है कि किबला अव्वल मस्जिद अक्सा के ताल्लुक से, बैतुल मक़दस के ताल्लुक से मुसलमानों का अकीदा है, ये नजरिया है मुसलमानों का कि वहां पे मुसलमानों की हुकूमत, अहले हक की हुकूमत होनी चाहिए, हमेशा गलबा उन्हीं का होना चाहिए।
जी
ये तीन बड़े मसले हैं। इन मसले का इन लोगों के पास हल क्या है जो लोग ये कह रहे हैं कि हमास ने ये काम किया? इतने दिनों से इंसान फिलिस्तीनियों की जानें जा रही हैं और वो अपने अपने लेवल की कोशिशें कर रहे हैं, तमाम तरह की कोशिशें लोगों की। आप सौ साल का अगर जायजा लेंगे तो आपको पता चलेगा कि शुरू शुरू में तो उन लोगों को ऐसा लगा कि ये यहूदी लुटे पिटे आ रहे हैं, तो उन्होंने उनको welcome भी किया। लेकिन जब ये पता चल गया, समझ में आ गया कि ये तो पूरी पूरी एक तरह से एक कोई एक साजिश है जो रची जा रही है और प्री प्लान अंदाज से यहाँ पे इन लोगों को बसाया जा रहा है, तो हमको मालूम है कि उन्नीस सौ छत्तीस से ही मुसल्लह जिहाद जो है वो शुरू हो गया था और वो इज़्ज़ुद्दीन अल-कस्साम नाम के ही मुजाहिद थे, जिनके नाम से हमास की जो है वो कस्साम ब्रिगेड है, उन्होंने ही सबसे पहले ये काम शुरू
जी जी कस्साम ब्रिगेड। जी
किया। उसके बाद सियासी तहरीकें भी चली, प्रोटेस्ट और ये सब चीजें भी हुई, वर्ल्ड लॉबी को भी एक तरह से फिलिस्तीन कॉज के लिए खड़ा करने की कोशिश की गई, अरब लीग के जरिए से कोशिश की गई, यू एन में रेजोल्यूशंस लाने की बात कोशिश की गई, लेकिन जितने भी तरीके अख्तियार किए गए, फिर खुद अरब मुल्कों ने जंगें लड़ी, जितने भी तरीके अख्तियार किए गए, नतीजा क्या हुआ?
जी जी
मसला वैसे ही का वैसा बाकी। अब अगर जो लोग ऐसा कह रहे हैं तो उनको क्या लगता है कि अगर ये चीज जो ये इकदाम किया फिलिस्तीनियों ने, ये अगर वो ना करते तो ये तीन मसले मैंने बताए, ये तीनों मसले खत्म हो जाते, ये तीनों मसले हल हो जाते, या कोई और तरीका था उनके मसले को हल करने। सबसे पहली बात तो ये समझने की है कि इस मसले का कोई हल किसी के पास नहीं था, तो फिलिस्तीनियों के पास जो हल था उन्होंने वो किया, और उसके नतीजे में नुकसान नहीं हो रहा, उसके नतीजे में फायदा हो रहा।
जी।
कोई आदमी किसी मकसद के लिए शहीद होता है तो खून रायगा नहीं जाता, ये हमारी इस्लामी रिवायत बताती है, खून रायगा नहीं जाता, वो खून इस्तेमाल हो रहा है, वो काम आ रहा है खून, और वो आज तो खून काम आ रहा है, हमको पता चल रहा है, वो खून तो दुनिया के नैरेटिव को चेंज करने, बिल्डअप करने का काम कर रहा है, इससे बड़ा काम क्या हो सकता है?
फिर इसमें गौर करने की बात यह भी है कि ग्राउंड पे लोग क्या समझ रहे हैं उस चीज़ को। मेन तो गज़ा के लोग हैं। अगर गज़ा के लोग हमास को कंडेम करते, वो कहते कि ये जो उन्होंने किया गलत किया, इनकी वजह से अब हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं हमारे, तो तब की बात होती। लेकिन हमें देखने को मिलता है कि वहाँ के लोग तो और खुश हो रहे हैं, बल्कि शहादत देते देते हंसते खेलते शहादत दे रहे हैं। तो ये सब।
जाहिर सी बात है उन लोगों का जो ईमान का लेवल है ये उन्हीं के हिस्से की बात है। ये हम लोग यहाँ पे बैठ के, इस मुल्क में बैठ के हम ये बात सोच समझ भी नहीं सकते कि किस लेवल के लोग हैं, किस मेयार के लोग हैं, क्या ईमानी कैफियत है। इतनी कुर्बानियां कोई आम कौम नहीं दे सकती, इतनी कुर्बानियां देने वालों को जिगरा होना चाहिए, ईमान होना चाहिए।
जी
और वाकई उन्होंने जो है वो अपनी ईमान, सब्र, साबित कदमी और जिहाद और शहादत का जो जज्बा है वो उसको साबित कर दिया उन्होंने दुनिया के सामने। और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि उनकी उन सब चीजों को देख के दुनिया में अच्छे खासे लोग आज मुसलमान हो रहे हैं,
जी
यानी अमली तौर से Islam का नमूना लोगों को समझ में आ रहा कि Islam और जो ईमानी जज्बा पैदा करता है, Islam, इस्लामी फिक्र जो ईमान जज्बा पैदा करती है वो किसी और किसी किसी के सामने घुटने भी नहीं टेकती और किसी मतलब किसी और मजहब और किसी और अकीदे के बस की बात भी नहीं है जज्बा पैदा।
जी
तो ये लो, जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं वो असलन पुरानी पुरानी जो वादे हैं, वादा है उसकी भी नफी कर रहे हैं। अल्लाह ताला क्या कहता है Quran में, बारहा ऐसा हुआ है कि छोटे गिरोह को हमने बड़े गिरोह पर गालिब कर दिया, और इसके इसके नतीजे में कौन से वाक़े की बात है? तालूत के खिलाफ, जालूत के खिलाफ हजरत तालूत अलैहिस्सलाम की फौज में जो बनी इसराइल थे वो कम थे तादाद में, और उस वक्त जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को जालूत के खिलाफ फतेह दिया।
चलो। जी जी
तो ये वाकया Quran में क्यों बयान किया गया, ये वादे क्यों बयान किए गए? इसीलिए कि लोग उसको सामने रखें, लोग उसको जहन में रखें और उसके नतीजे में अपनी जिंदगियों में अमली इक़दामात करें। और ये फिलिस्तीनियों ने करके दिखाया कि वहां पे जब ऐसा मरहला आया तो लोगों ने अपनी जानों के नजराने पेश। चुनांचे जो लोग सब चीजें कह रहे हैं उनको पूरे इस्लामी रवायात का भी मुताला करने की जरूरत है और पॉलिटिकल दुनिया की जो सियासत है उसका भी जायजा लेने की जरूरत है। सियासत हमारे हक में तब्दील हुई है कि हमारे मुखालिफ गई।
देखा जाए तो जो ये सदी चल रही है अभी, इसमें इस्लामी ममालिक में बहुत ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को मिले हैं। जैसे दो हज़ार ग्यारह में अरब स्प्रिंग आया, दो हज़ार इक्कीस में अफ़गानिस्तान में हुकूमत तब्दील हुई, फिर फ़लस्तीन का मसला हुआ, अभी हाल ही में बांग्लादेश का भी एक मसला चल रहा है। तो क्या इस जो बांग्लादेश का जो मसला चल रहा है उसका उम्मत मुस्लिमा पे कुछ असर पड़ सकता है या उसका कुछ उस पर रोल लगता है आपको? उससे ताल्लुक से आप क्या सोचते हैं?
जी हाँ, ये बात तो आपकी अहम है कि इधर दस से पंद्रह साल में अरब स्प्रिंग से लेके अब तक हम लोग ने काफी मतलब मूवमेंट्स और काफी उथल पुथल दुनिया की सियासत में और खासतौर से इस्लामी ममालिक की सियासत में देखी है और इसमें कहीं ना कहीं मुसलमानों को एक अच्छा पुख्ता मजबूत किरदार अदा करते हुए भी देखा गया। तो बांग्लादेश के हालात जो भी हैं वो समझ में आ रहे हैं, उससे अभी तक तो बहरहाल ये समझ में आ रहा है कि जो वहां पे मतलब डिक्टेटरशिप का माहौल था और जिस तरह से शेख हसीना ने डिक्टेटरशिप का पूरा रोल प्ले कर रही थी वो वो बहरहाल उसमें तो कुछ ना कुछ टेंशन रिलीज होगा और डिक्टेटरशिप का जो माहौल है वो तो खत्म हो जाएगा।
जी पता हो।
और उम्मीद है कि जो आगे जिस तरह की भी गवर्नमेंट बनती है, जो लोग भी हुकूमत में आते हैं, लेकिन ये जो माहौल है उस तरह का माहौल तो नहीं होगा कि उनके आगे वालों के लिए एक बहुत ही करंट एग्जाम्पल रहेगा कि अगर आप इस तरह से डिक्टेटर बनते हैं तो जो पब्लिक है, नौजवान है, खासतौर से स्टूडेंट्स हैं, वो आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो आपको उठा के फेंक देंगे और अपने हिसाब से दोबारा दूसरा कोई लेके आएंगे।
जी जी। तो लेकिन यह है कि अब की बार जो बांग्लादेश में जो चीज़ें आई, जो तब्दीलियाँ आई, शेख हसीना ने रिज़ाइन दे के फ़ौरन इंडिया में पड़ाव डाला और उसके बाद इंडिया मीडिया में एक बहुत बड़ी लहर चली और ख़बरें आई कि भाई वहाँ पे जो है हिंदुओं के साथ बहुत ज़्यादती हो रही है, खून रेज़ी हो रही है, इस तरीके की खबरें बहुत चल रही थी मीडिया में। तो लेकिन उसका हालांकि कंडेमनेशन भी आया और लोगों ने तस्वीर भी शेयर की जिसमें बताया गया कि नहीं, वहाँ पे बाकायदा मंदिरों की हिफाजत की जा रही है। तो यहाँ पे इंडिया का रोल आप किस निगाह से देखते हैं?
और ख़ास तौर से इंडियन मीडिया का?
देखिए, इंडिया में सोशल मीडिया का जिस तरह से बूम दुनिया भर में आया तो इंडिया में भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स बहुत हैं। और तो सबसे अहम बात यह है कि इंडिया का सोशल मीडिया, और ये अभी की रिपोर्ट्स नहीं है, मैं दो हज़ार तेरह के जो इलेक्शंस थे, दो हज़ार चौदह के जो इलेक्शंस थे, तब की बात है ये कि इंडिया का जो सोशल मीडिया है तब से एकदम सैफरनाइज हो चुका है और जो सैफरन पावर्स हैं उन्होंने इसमें काफी इन्वेस्ट करा है और अपने हिसाब से वो लोगों के जो पब्लिक ओपिनियन है उसको मोल्ड करने के लिए, उसको चेंज करने के लिए उन्होंने उसमें इन्वेस्ट किया, उसका इस्तेमाल किया।
जी
बहरहाल ये उनके हिसाब से एक तरह से कामयाबी है और उसी का नतीजा है जो हम देखते हैं कि इंडिया के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फेक न्यूज बहुत ज्यादा प्रमोट किया गया। फिर फिलिस्तीन के मसले में हमको मालूम है कि बाज़ाब्ता इंटरनेशनल मीडिया ने इसको न्यूज बनाया था कि फेक न्यूज जो दुनिया भर में फिलिस्तीन के इशू में आई है उसमें इंडिया से सबसे ज्यादा फेक न्यूज आई।
जी जी जी
तो इसमें सबसे अहम बात यह है कि जो सैफरनाइज एजेंडे के साथ जो लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो कहीं ना कहीं anti Islam, anti Muslim agenda जो है हर हर प्रॉब्लम में, हर मसले में एंटी Islam और एंटी muslim एजेंडे को वो प्रमोट करना चाहते हैं।
जी
और फिलिस्तीन मतलब फिलिस्तीन के इशू में उनका क्या मसला, भाई फिलिस्तीनियों के ऊपर जुल्म हो रहा है और इंडिया का हमेशा से ऑफिशियल स्टैंड ये रहा है कि फिलिस्तीनियों को अपना हक देना चाहिए, लेकिन इंडिया के ऑफिशियल स्टैंड से हट के जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो जो लोग मजलूमीन हैं उन्हीं के खिलाफ आवाज बोल रहे हैं, उन्हीं के खिलाफ फेक न्यूज चला रहे हैं और एकदम ही सती किस्म की बातें कर रहे हैं,
जी जी
जिसका मतलब मतलब इंसानियत शर्म करे। अगर ये लोग भी अगर कुछ आ, कुछ अकल और दिमाग और शऊर रखते हैं तो सोचें, तो गौर करें कि क्या बात है जो कर रहे हैं। इस तरह इस लेवल के यहाँ के पूरा जो Twitter का प्लेटफॉर्म है और YouTube का प्लेटफॉर्म है, इस लेवल की उसमें बात की गई थी फिलिस्तीन के ताल्लुक।
ये सर हिंदुस्तान में देखें तो यहाँ पे एक दो हज़ार चौदह के बाद से तो जो मुसलमानों के तहत तई जो ज़्यादती हो रही है, जो माहौल बनाया जा रहा है, वो तो वाज़ेह है ही, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि इन्होंने हिंदुस्तान के मुसलमानों से चलो कह सकते हैं कि इनको कुछ शिकायत है कि यहाँ के मामला ठीक नहीं है इनके इनके ऊपर, लेकिन ये आलमी जो एक अटैक इनके तो चल रहा है कि कहीं भी कुछ भी मुसलमानों के साथ मामला होते हैं ये फ़ौरन उसमें कूद पड़ते हैं और एक ग्लोबल इस्लामोफोबिया के एक मेजर कंट्रीब्यूटर बनते जा रहे हैं। तो इसके पीछे क्या फैक्टर्स नजर आते
देखिए, इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ आर एस एस का जो एजेंडा है, एंटी Islam का एजेंडा है।
वो Islam मुखालिफ, muslim मुखालिफ जो इंडिया में जो पॉलिसीज बन रही हैं, जो लॉज बन रहे हैं और जिस तरह से मुसलमानों के खिलाफ माहौल बन रहा है, वो क्यों है?
जी
क्यों? क्योंकि आर एस एस का एक होल्ड है यहाँ, और यही चीज वो सोशल मीडिया पे उनका इन्फ्लुएंस है जो मैंने पहले बताया था आपको, तो इस वजह से वहां पे भी ये काम करते हैं।
जी
उसके जरिए से दुनिया, जाहिर है दुनिया का वो जो दुनिया में जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उसको तो नहीं इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। जाहिर सी बात है यहाँ पे कोई एजेंडा चलाएंगे तो यू एस के लोग मुतासिर हो जाएंगे, ऐसा तो नहीं होगा।
जी
लेकिन यहाँ पे खुद यहीं पे वो फिलिस्तीन के इशू से भी यहाँ के लोगों को पोलराइज करना चाहते हैं, बांग्लादेश के इशू से भी यहाँ के लोग पोलराइज करना चाहते हैं और यहाँ पे अपना पॉलिटिकल जो बेनिफिट है वो लेना चाहते हैं।
जी
सिर्फ और सिर्फ ये बात। बांग्लादेश के इशू में भी बताइए, इंडिया का खैर एक स्टैंड हमेशा रहा है कि उसने आ, मतलब शेख हसीना को सपोर्ट किया, शेख हसीना इंडिया के करीब समझी जाती।
जी।
और सबसे अहम बात यह है कि शेख हसीना को इंडिया के लिबरल, सेकुलर, संघी सब लोग इस मामले में एक पेज पे हैं कि शेख हसीना को सपोर्ट करना चाहिए कि शेख हसीना हमारी हमारे काम की थी, वो हमारे इंडिया के फेवर।
ये एक अजीब बात अब की बार देखने को मिली है। हालांकि पहले यही होता था कि सिर्फ राइट विंग ही मुसलमानों को टारगेट किया करता था।
तो मैं इसमें जो अहम बात बता रहा था वो ये था कि लोग ये बात कह रहे हैं, खासतौर पर लिबरल सेकुलर लोग जो इंडिया में तानाशाही के मुखालिफ हैं, वो ये बात कह रहे हैं कि बांग्लादेश में तो वो तानाशाह थी, लेकिन चूंकि हमारे लिए फायदेमंद थी इसीलिए हमको उसको सपोर्ट करना चाहिए।
जी जी
आप ये डुअल स्टैंडर्ड की बात है वो देखिए।
जी
तो एक तो चीज ये, दूसरी चीज इंडिया में जिस तरह से मुसलमानों के खिलाफ माहौल बनाया जाता है उसमें बड़ी बड़ा बड़ा मामला फेक न्यूज का, और बांग्लादेश में भी फेक न्यूज बहुत से चलाई।
जी
ठीक है, बांग्लादेश में जो बाज हिंदुओं के साथ कुछ हमले हुए, अटैक हुए, और शायद एक मंदिर का भी वाकया आ रहा है, हालांकि ये सब का भी कुछ मतलब डिटेल वो नहीं हो पाया है कि किन लोगों ने हमला किया।
जी जी।
वहां की ऑर्गेनाइजेशन जमात इस्लामी और दीगर ऑर्गेनाइजेशन ने और क्या नाम है मसाजिद से खुद स्टूडेंट्स लोगों की जो तहरीक है उन्होंने मस्जिद से ऐलान किया कि हमारा ये एजेंडा नहीं है कि हम इस वक्त गैर मुस्लिमों को टारगेट करें, मुस्लिम हिंदुओं को टारगेट करें, हम इसके लिए नहीं निकले थे।
छात्र शिविर। जी जी जी
और ये मुसलमानों की ये तारीख भी नहीं रही है कि बेवजह इस्लामी, आप इस्लामी ममलिकत का अगर माजी में जायजा ले लें या अभी muslim ममालिक का जायजा ले लें तो वहां पे आपको कहीं नहीं पता चलेगा कि, कि बेवजह जो है वो हिंदुओं को या गैर मुस्लिमीन जो भी हैं उनको बेवजह जो मुसलमान टारगेट बनाए।
जी
सिर्फ वो इस बुनियाद पे कि वो गैर muslim, ऐसा नहीं। कुछ कुछ वजह रही हो, कुछ मसले हुए हो तो एक अलग था। चुनांचा इसमें भी ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उल्टी खबर क्या आई, खैर इसको लोगों ने एक्नॉलेज किया, ये अच्छी बात है कि आ, मतलब जो सिंसर लोग थे उन्होंने एक्नॉलेज किया।
जी
मैंने भी कुछ पॉलिटिशियंस का भी सुना कि उन्होंने कहा कि भाई मुसलमानों ने प्रोटेक्ट किया मंदिर पर।
जी।
इंडिया में वो चीज तो हमें कहीं नहीं देखने को मिलती। दस साल से ज्यादा हो गए हैं लिंचिंग के वाकयात, राइट्स के वाकयात कितने बढ़ गए, और उसके उल्टा ही मामला होता है, वो बढ़ते ही चले जा रहा है।
और लिबरल सेक्शन भी बस कंडेम करने की हद तक ही रह जाता है।
हाँ, लिबरल सेक्शन भी उसका कंडेम करने की हद तक रहता है,
हमने यहाँ कहीं नहीं देखा कि ऐसा हुआ कि कोई रामनवमी में मस्जिद पे लोग चढ़ाई कर रहे हो तो हिंदुओं ने आके उसको बचाया हो, ये कहीं कोई खबर नहीं मिलती है।
और हुकूमत की तरफ से भी मतलब state actors, non state actors सब एक पेज पे है इस मामले में।
जी
कोई जो है वो जिस तरह से बांग्लादेश के मुसलमानों ने रोल प्ले किया है, वो रोल कहीं पे भी यहाँ की जो हिंदू आबादी है वो रोल नहीं प्ले करती। ये वाज़ेह फर्क है आप जो देख सकते। और वहां के बांग्लादेश के एक किसी हिंदू तंजीम के एक आदमी ने ये बात कही है कि बांग्लादेश में इस तरह का जो जिस तरह से बड़े पैमाने पे हिंदुओं पर अटैक की बात कही जा रही है, ऐसा कुछ नहीं होता।
जी।
और इंडिया की मीडिया इसको प्रमोट कर रही है, ये बात कही कही है उनकी तरफ से।
अच्छा, जी।
तो इंडिया मीडिया को अपनी जो क्रेडिबिलिटी है कुछ मेंटेन रखना चाहिए, नहीं तो फिर मतलब कोई भी उस पर एतमाद नहीं करेगा।
हाँ। अच्छा, जो बांग्लादेश में तब्दीली आई है इस पे अलग अलग लोगों की राय आ रही है। कुछ लोग इसको एक स्टूडेंट रिवॉल्यूशन कह रहे हैं, कुछ लोग इसको एक इस्लामिक रिवॉल्यूशन से ताबीर कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये आ, बस तख्ता पलट हुआ है, ये बाहर की फॉरेन एक्टर्स ने, सी आई ए ने या I S I ने इसको चेंज किया है। तो असल वाकया क्या लगता है आपको आपकी निगाह में? क्योंकि हम देखते हैं कि जहां एक स्टूडेंट प्रोटेस्ट शुरू हुआ उसके नतीजे में फिर हुकूमत ख़त्म हुई, शेख हसीना ने रिज़ाइन दिया। ये भी चीज़ें नज़र में आई कि वहाँ के जो फाउंडिंग फादर जिनको मारा जाता माना जाता है उनके स्टैचू भी गिराए गए। ये सब चीज़ें हुई जो आमतौर से एक रिवॉल्यूशन में सिंबॉलिक रहती हैं कि ऐसे स्टैचूज़ को तोड़ा जाता है। तो ये सब चीज़ें हमें क्या एक साबित करती हैं, हमें क्या इससे पता चलता है वहाँ के बारे में?
देखिए, ये तो बात सही है कि प्रोटेस्ट जो है स्टूडेंट्स का था, और स्टूडेंट्स ने कोई ऐसी डिमांड नहीं रखी थी कि वो वहां पे रिजीम चेंज चाहते हैं या शेख हसीना को हटाना चाहते हैं, ऐसी कोई डिमांड नहीं।
जी
लेकिन जैसा कि बहुत से रिपोर्ट्स में पता चल रहा है कि ऐसे टर्न ऑफ इवेंट्स होते गए कि बीच बीच में ऐसी न्यूजें आती गई कि बहुत से एग्जाम्स, जो मेन एग्जाम्स है यू पी एस सी level के जो एग्जाम्स हैं, उसमें भी धांधलियां हुई, बेईमानियां।
जी
असल में मेन एजेंडा करप्शन और बेईमानी पे, लेकिन बीच में इस तरह के माहौल बन गया कि जो लास्ट सिलेक्शन हुआ है इसमें अपोजिशन ने बायकॉट किया और एक तरह से वो पूरे डिक्टेटोरियल अंदाज में शेख हसीना दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन गई।
अच्छा।
तो इस वजह से लोगों का हुकूमत के खिलाफ एक नाराजगी का पहलू बना। और फिर जिस तरह से इन्होंने हाई हैंडेडनेस दिखाई, जिस तरह से पावर का इस्तेमाल किया स्टूडेंट्स को क्रैक डाउन करने में, मारने में, तीन सौ लोगों को तकरीबन दो हफ्ते में शहीद कर दिया गया।
जी जी
आप समझ सकते हैं कि अच्छी खासी बड़ी तादाद है वो स्टूडेंट जो पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो ये जो जो उन्होंने पूरा रवैया अख्तियार किया, इसी की वजह से ये जो प्रोटेस्ट है वो वायलेंट भी हो गया और वो प्रोटेस्ट जो है वो आ, उसका जो डिमांड थी वो चेंज हो गई।
आज हमने डिस्कस किया काफ़ी पॉइंट्स पे, ख़ासतौर से फ़लस्तीन का और बांग्लादेश का मामला। और हम तो ये हमारी पहली पॉडकास्ट थी। आइंदा इंशाअल्लाह इसी तरीके से डिस्कशंस होते रहेंगे। अगर आप भी कुछ हमें मशवरा देना चाहते हैं तो आप भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अगली बारी के लिए। तब तक इसके बाद फिर इंशाअल्लाह हम दूसरी पॉडकास्ट में आपके सामने अपीयर होंगे। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अस्सलाम वालेकुम।
Allah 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 Allah.